Hello everyone, welcome to the channel e-Pathshala. E-Pathshala के द जनरल फैक्ट में मैं शिखा आज आपसे डिस्कस करने वाली हूँ evs का बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक green muffler. तो आप लोग ने देखा होगा आसपास, जनरली हमने अपने इन्वायरमेंट में देखा होगा जो रोड्स होती हैं जहाँ पर गाड़ियाँ चलती हैं वहाँ साइड्स, रोड के साइड में और रोड के बीच में हाईवे पर किनारे किनारे बहुत सारे बड़े-बड़े पेड़ लगे होते हैं। तो क्या अभी, क्या आपने कभी सोचा है कि ये पेड़ क्यों लगाए जाते हैं? तो ग्रीन मफलर उसी से संबंधित एक टॉपिक है। तो ग्रीन मफलर क्या है, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं। ग्रीन मफलर अधिक आबादी वाले या ध्वनि प्रदूषण वाले क्षेत्र जैसे सड़कों के किनारे, औद्योगिक क्षेत्रों और राजमार्गों के आसपास के रिहायशी इलाकों में चार से छह पंक्तियों में वृक्षारोपण कर ध्वनि प्रदूषण को कम करने की एक तकनीक है। यानी कि ग्रीन मफलर क्या है, जहाँ पर बहुत अधिक आबादी होती है, बहुत अधिक ध्वनि प्रदूषण होता है, उन क्षेत्रों में सड़कों के किनारे या जहाँ पर उद्योग स्थापित हैं उसके आसपास जो भी राजमार्ग हैं, जो हाईवे हैं, जो रोड्स हैं, उसके किनारे किनारे चार से छः पंक्तियों में वृक्षारोपण कर दिया जाता है। और ये वृक्ष जो है वो ध्वनि प्रदूषण को कम करने का काम करते हैं, ध्वनि प्रदूषण के लिए अवरोधक बन जाते हैं। तो ग्रीन मफलर एक यही तकनीक है ध्वनि प्रदूषण को कम करने के लिए, ताकि घने पेड़ ध्वनि प्रदूषण को कम कर सके, क्योंकि पेड़ ध्वनि को फिल्टर करते हैं और इसे नागरिकों तक पहुंचने से रोकते हैं। यानी कि जो पेड़ होते हैं वो ध्वनियों को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और उसको फिल्टर करके बाकी आबादी तक, घनी आबादी तक, नागरिकों तक ध्वनि को पहुंचाते हैं। इसके अलावा ग्रीन मफलर आंतरिक दहन इंजन के निकास द्वारा उत्सर्जित ध्वनि की मात्रा को कम करने के लिए प्रयुक्त एक उपकरण भी है। यानी कि इसके साथ ही साथ ग्रीन मफलर एक उपकरण है जिसके द्वारा जो दहन इंजन से जो भी निकास, जो भी चीज़ें उत्सर्जित होती हैं, जो भी ध्वनियाँ उत्सर्जित होती हैं, उस ध्वनि को कम करने की, उस ध्वनि की मात्रा को कम करने का प्रयास करता है। तो ग्रीन मफलर एक उपकरण भी है, एक ध्वनि पर्यावरण से जुड़ा हुआ एक कॉन्सेप्ट है जिसके द्वारा ध्वनि प्रदूषण को कम किया जा सकता है। साथ ही साथ एक उपकरण भी है, उसमें भी यही काम करता है ध्वनि प्रदूषण की मात्रा को कम कम करने के लिए। अब जान लेते हैं ग्रीन मफलर योजना के बारे में। इस योजना के अंतर्गत घर या रिहायशी इलाकों के आसपास ध्वनि प्रदूषण को कम करने के लिए अशोक और नीम के पौधे लगाए जाते हैं। यानी कि ग्रीन मफलर योजना जो है इसके तहत सिर्फ और सिर्फ ज़्यादातर अशोक और नीम के पौधे लगाए जाते हैं, क्योंकि अशोक और नीम के पौधे जो होते हैं वो ध्वनि प्रदूषण को ज़्यादा अच्छे से कम कर सकते हैं।
क्या आप जानते हैं कि पेड़ों को ध्वनि प्रतिरोधक क्यों कहा जाता है? तो हम यहाँ पर जानेंगे कि पेड़ों को ध्वनि प्रतिरोधक किस वजह से कहा जाता है। वे ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रित करते हैं, यहाँ तक कि शहरी ध्वनि प्रदूषण भी पत्थर की दीवारों की तरह पेड़ों की झुरमुट में दब जाते हैं। तो जो पेड़ होते हैं वो ध्वनि प्रदूषण को नियंत्रित कर लेते हैं, इसी वजह से इन्हें ध्वनि प्रतिरोधक कहा जाता है। साथ ही साथ पौधों को ध्वनि अवरोधक के रूप में उपयोग करने का एक फायदा यह है कि पौधे लोगों को परेशान करने वाले उच्च आवृत्तियों के ध्वनियों को भी आसानी से रोकते हैं। यानी कि जो पौधे हैं वो जो बहुत अधिक कर्कश ध्वनियाँ होती हैं रोड्स पर, कंपनीज में, फैक्ट्रीज में, उन उच्च आवृत्तियों वाली ध्वनियों को जो पेड़ होते हैं वो अवरोध कर लेते हैं, वो अपने पास रोक लेते हैं उन ध्वनियों को। इस वजह से इसे ध्वनि प्रतिरोधक कहा जाता है। चौड़े पत्ते वाले सदाबहार छोटे वृक्ष भी ध्वनि प्रदूषण से संरक्षण प्रदान करते हैं, अतः इन वृक्षों का रोपण भी काफी लाभदायक है। यानी कि जो चौड़े पत्ते वाले जो भी सदाबहार वृक्ष होते हैं वो भी ध्वनि प्रदूषण से संरक्षित करते हैं और इनका रोपण भी हमारे लिए, हमारे पर्यावरण के लिए बहुत अच्छा होता है। पेड़ अपनी शाखाओं और पत्तों के माध्यम से ध्वनि तरंगों को अवशोषित करते हैं। यानी कि किसी भी वृक्ष की जो शाखाएं होती हैं, वृक्ष की शाखाएं और साथ ही साथ उसके पत्ते जो होते हैं वो ध्वनि तरंगों को अपने आप में अवशोषित कर लेती हैं, एब्जॉर्ब कर लेती हैं। दैट्स वाई पेड़ों को हम लोग ध्वनि प्रतिरोधक कहते हैं। ध्वनि प्रतिरोध, ध्वनि प्रदूषण को कम करने के लिए दो पेड़ों के बीच काफी कम जगह या ना के बराबर जगह छोड़कर वृक्षारोपण करना चाहिए। तो देखिए दो पेड़ों के बीच काफी कम जगह, ना के बराबर जगह होनी चाहिए। क्यों? मान लीजिए ये कोई दो पेड़ लगे हैं तो ये कोई पेड़ है और साथ ही जस्ट बगल में इसके बिना जगह छोड़े अगर हम पेड़ लगा देंगे तब तो ये ध्वनि अच्छे से अवशोषित कर पाएगा। लेकिन मान लीजिए कोई पेड़ हमने कुछ दूरी पर लगा दिया तो इन पेड़ों के बीच में जो जगह होगी आराम से ध्वनि यहाँ से निकल जाएगी। इसी वजह से पेड़ों को पास-पास लगाना है। और साथ ही साथ क्या, वास्तव में नरम जमीन ध्वनि का अच्छा अच्छा अवशोषक है और जमीन भी कैसी हो, नरम हो, और कठोर सतह पर वृक्षारोपण करने से बचना चाहिए। एक तो ज़्यादा कठोर सतह होगी तो पेड़ों को अच्छे से पोषण नहीं मिल पाएगा, और दूसरी बात जो नरम ज़मीन होती है वो भी ध्वनि का अच्छा अवशोषक है। इसी वजह से जो पेड़ हैं उनको हमें नरम ज़मीन पर लगाने का प्रयास करना चाहिए। इसके अलावा पौधे लगाने से पहले मिट्टी की जुताई करने और मिट्टी की सतह में कार्बनिक पदार्थ के छिड़काव से ध्वनि प्रदूषण को कम करने में मदद मिल सकती है। साथ ही साथ जो जिस मिट्टी में हम पौधे लगा रहे हैं उससे पहले मिट्टी की जुताई कर दी जाए और उस मिट्टी को कुछ कार्बनिक पदार्थ का छिड़काव कर दिया जाए मिट्टी की सतह पर, यानी कि मिट्टी को अच्छे से आ, हमें उस, उसमें जो है बहुत सारे पोष पोषक तत्व जो है मिट्टी को दे देने हैं, जिससे कि पेड़ भी अच्छे से उग पाएंगे, पेड़ों को भी अच्छा पोषक तत्व मिलेगा और ज़मीन भी अच्छी रहेगी। संयुक्त राज्य अमेरिका के कृषि विभाग के अंतर्गत आने वाले राष्ट्रीय कृषि और वानिकी केंद्र के अनुसार पेड़ों और झाड़ियों के द्वारा सही ढंग से निर्मित प्रतिरोधक के माध्यम से लगभग 10 डेसिबल या 50 परसेंट तक ध्वनि प्रदूषण को कम किया जा सकता है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो यूएसए है वहाँ का जो एग्रीकल्चरल डिपार्टमेंट है, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के अंतर्गत एक केंद्र आता है राष्ट्रीय कृषि एवं वानिकी केंद्र। तो इस केंद्र के अनुसार ही जो पेड़ हैं उनको इस तरह से लगाया जा लगाया गया है कि ये जो पेड़ हैं वो लगभग 10 डेसिबल यानी 50 परसेंट तक ध्वनि प्रदूषण को कम कर सकते हैं। जो यूएसए के केंद्र है यहाँ पर उसकी बात हो रही है। तो हमारे भारत में भी साइड साइड में हाईवे के पेड़ लगाए जा रहे हैं, औद्योगिक क्षेत्रों के आसपास जो पेड़ लगा जा लगाए जा रहे हैं वो इसी योजना के तहत यानी ग्रीन मफलर योजना के तहत ही लगाए जा रहे हैं। तो ग्रीन मफलर जो है वो हमारे पर्यावरण के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक है और ध्वनि प्रदूषण को प्रदूषण को कम करने के लिए बहुत ज़्यादा सहायक होती है। तो I hope ये टॉपिक आपको बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा होगा और द जनरल फैक्ट्स में आपको बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक मिलेंगे। तो बने रहिए e-Pathshala चैनल के साथ। आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम, फेसबुक और यूट्यूब पर, साथ ही साथ इंस्टाग्राम पर। Thank you.